नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका Astrologer Sundeep Katarria और स्वागत है आप सभी का आप ही के चैनल पर। इस वीडियो में मैं साल 2023 के दौरान आपके जीवन में घटने वाली महत्वपूर्ण घटनाओं और वो भी आपके जीवन के विभिन्न पहलुओं जैसे कि करियर, व्यवसाय, शादी, रोमांस, शिक्षा, स्वास्थ्य आदि को लेकर विस्तार से बताऊंगा और वह होगा आधारित ग्रहों के गोचर के ऊपर। Friends, if you want to watch this forecast in English, then we have uploaded a video in English also, and you will find the link in the description box below or in the iCard above. And now let us begin. ये राशिफल आपकी चंद्र राशि पर आधारित है। कहने का मतलब है कि यदि आपकी चंद्र राशि या जन्म राशि तुला है तो ये राशिफल आपके लिए है। आइए अब आगे बढ़ते हैं और तुला राशिफल 2023 को विस्तार से देखते हैं। सबसे पहले सामान्य रुझान यानी कि general trends. ये वर्ष आपके जीवन के विभिन्न पहलुओं पर कुछ अच्छे और कुछ चुनौतीपूर्ण परिणाम लेकर आएगा। दूसरे शब्दों में कहें तो मिले जुले प्रभाव पड़ सकते हैं। तुला राशिफल 2023 के अनुसार आपके जीवन के कुछ क्षेत्रों पर सकारात्मक प्रभाव पड़ेगा, वहीं कुछ क्षेत्रों पर नकारात्मक प्रभाव पड़ेगा। अधिक स्पेसिफिक बात करें तो तुला राशि के जातकों के व्यवसाय यानी कि प्रोफेशन, नौकरी और शिक्षा क्षेत्रों पर सकारात्मक प्रभाव देखने को मिल सकते हैं। वहीं आपका झुकाव आध्यात्म की तरफ बढ़ेगा और दूसरी ओर पति पत्नी के संबंध काफी निराशाजनक हो सकते हैं। साथ ही इस साल मई से दिसंबर के महीनों के दौरान आपकी स्वास्थ्य समस्याएं ज्यादा प्रबल हो सकती हैं, ऐसी संभावना है। आइए अब हम तुला राशि के जातकों के जीवन के महत्वपूर्ण पहलुओं को एक एक करके लें और उसका विस्तृत पूर्वानुमान करें। सबसे पहले प्रेम संबंध और वैवाहिक जीवन। इस वर्ष शनि 17 जनवरी को आपके पंचम भाव में गोचर करने जा रहा है। वहां से शनि आपके सप्तम भाव पर दृष्टि डालेंगे, जिसके कारण आपके जीवन साथी के साथ संबंधों में ठंडापन आ सकता है और आप एक दूसरे के प्रति उदासीन यानी कि इंडिफरेंट हो सकते हैं। 22 अप्रैल के बाद ये स्थिति और भी खराब हो सकती है जब बृहस्पति जी सप्तम भाव में गोचर करेंगे, जहां वह राहु के साथ होंगे और ये एक योग बनाएगा जिसका नाम है गुरु चांडाल योग।
ऐसे में आपका सप्तम भाव, जो कि शादी का, जो कि आपके स्पाउस का भी है, वो बुरी तरह से प्रभावित होगा, क्योंकि शनि की तीसरी दृष्टि भी आपके सप्तम भाव पे होगी, जिसके कारण पति पत्नी के संबंधों में स्ट्रेस और टेंशन लगभग निश्चित ही है। इसलिए यदि संकट को टालने के लिए समय रहते पर्याप्त कदम नहीं उठाए गए तो स्थिति समस्याग्रस्त हो सकती है और अलगाव या तलाक का कारण भी बन सकती है। जो तुला राशि के जातक पहले से ही तलाक की कगार पर खड़े हैं, उनका तलाक अब हो सकता है। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे पूछना चाहूंगा कि क्या आप अपनी कुंडली का विश्लेषण खुद करना चाहते हैं? यदि हाँ, तो आपको मैं बताना चाहूंगा कि हमने बहुत ही डिटेल्ड वीडियो कोर्सेज बनाए हैं और वो भी अलग-अलग विषयों पर, जैसे कि astrology यानी कि ज्योतिष, न्यूमरोलॉजी यानी कि अंकशास्त्र और प्रश्न कुंडली। इन वीडियो कोर्सेज के द्वारा आप घर बैठे बहुत ही आसानी से इन विद्याओं को सीख सकते हैं। और अगर आप इन कोर्सेज को प्राप्त करना चाहते हैं तो इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आइए अब आगे के राशिफल के बारे में बात करते हैं। आर्थिक रूप से ये वर्ष नियमित हो सकता है, यानी कि रेगुलर हो सकता है। इसलिए आवेगपूर्वक यानी कि इंपल्सिव खरीदारी परचेज कोई ना करे। आपके द्वारा किए गए अधिकांश खर्चे घरेलू साजो सामान के ही होंगे या पर्सनल इक्विपमेंट के ही होंगे। फिर भी अपने खर्चों के प्रति सचेत रहें, क्योंकि हो सकता है कि आप थोड़ा सीमा से बाहर जाकर भी खर्चा करें। आप में से कुछ जातकों को वर्ष के आखिरी दो महीनों में अचानक कुछ धन प्राप्त होने की संभावना है। इसमें आपका फंसा हुआ धन, यानी कि वो धन जो काफी समय से आपको बकाया था परंतु आपको मिल नहीं रहा था, वो भी शामिल हो सकता है और ऐसा राहु केतु की स्थिति परिवर्तन के कारण हो सकता है। आइए अब करियर पर नजर डालते हैं। करियर की दृष्टि से भी यह वर्ष सामान्य हो सकता है। इस वर्ष आपको मेहनत भी करनी पड़ेगी और मल्टीटास्किंग भी करनी पड़ेगी। हाँ, आपको अपने कार्यस्थल पर एक ट्रबल शूटर की तरह देखा जा सकता है और आप वाकई एक अच्छे ट्रबल शूटर का रोल भी निभाएंगे। और ये सबको देखते हुए मैं भी कह सकता हूं, आप भी कह सकते हैं कि काम का बोझ आपके ऊपर थोड़ा अधिक हो सकता है, परंतु आप अपने सभी कार्यों को सफलतापूर्वक पूरा करने में सक्षम होंगे।
नौकरी पेशा जातकों को अक्टूबर 2023 के बाद, मतलब फ्रॉम फर्स्ट ऑफ नवंबर, अपने कार्य क्षेत्र में कुछ राहत मिल सकती है। आपके ईमानदार प्रयास आपको वांछित परिणाम दिला सकते हैं। आपको अपने कार्यों को समय के अंदर, यानी कि डेडलाइन के पहले ही पूरा करने की आदत बना लेनी चाहिए। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि किसी भी व्यक्ति विशेष के जीवन पर उसकी कुंडली में ग्रहों की स्थिति और ग्रहों का गोचर बहुत ही गहरा प्रभाव डालते हैं। इसलिए ग्रहों की स्थिति और ग्रहों के गोचर का अध्ययन करके हम किसी भी व्यक्ति विशेष के जीवन में हो चुकी और होने वाली घटनाओं का सही सही अनुमान लगा सकते हैं। तो अगर आप भी अपनी कुंडली का सटीक अध्ययन करवाना चाहते हैं तो आप हमसे पेड कंसल्टेशन लेकर उचित सलाह पा सकते हैं। आइए अब आगे के राशिफल के बारे में बात करते हैं। राहु और केतु तुला राशि के प्रथम और सप्तम भावों में क्रमशः गोचर करेंगे। पति पत्नी के संबंध मधुर ना होने के कारण आप तनाव भी महसूस कर सकते हैं। आपको शारीरिक कष्टों का सामना भी करना पड़ सकता है। आपका दिमाग तेज रफ्तार से एक मशीन की तरह दौड़ेगा। ऐसा इसलिए हो सकता है क्योंकि केतु आपको मानसिक शांति नहीं देगा। 30 अक्टूबर के बाद जब राहु केतु अपनी स्थिति बदलेंगे तो इस दौरान आपको थोड़ी राहत मिल सकती है। आप में से तुला राशि के कुछ जातकों को पेट से संबंधित परेशानियां भी आ सकती हैं, परंतु एक चीज तो होगी कि इस समय चीजों को, स्थितियों को बेहतर समझने की समझदारी आपके अंदर बढ़ जाएगी। शिक्षा, इस वर्ष शनि आपके चतुर्थ और पंचम भाव के स्वामी के रूप में 17 जनवरी को आपके पंचम भाव में गोचर करने जा रहे हैं। नतीजन आपको एकेडमिक्स में सफलता मिलेगी। आप अपनी परीक्षा में अच्छा प्रदर्शन कर सकते हैं और नेक्स्ट लेवल पर जा सकते हैं। तुला राशि के विद्यार्थियों के लिए कुछ उपयोगी स्किल्स हासिल करने के लिए सलाह ये रहेगी कि वो कुछ शॉर्ट टर्म कोर्सेज कर लें। ये आदर्श समय है इन चीज़ों को सीखने का। साथ ही अगर आप समझते हैं कि आपकी कम्युनिकेशन में थोड़ी कमी है तो उसको भी आप इम्प्रूव करने की कोशिश कर सकते हैं या सुधारने की कोशिश कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें और शेयर करें। हम आगे भी बहुत सारे उपयोगी वीडियोस लाने वाले हैं और इस चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही घंटे वाले निशान को भी क्लिक करके आप हमारे नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले पा सकते हैं। हमेशा की तरह आप हमें अपना प्यार, सुझाव और सहयोग देते रहें, इससे हमें बहुत बल मिलता है। आने वाला समय आपके लिए मंगलमय और खुशहाल हो, यही मेरी शुभकामनाएं हैं।